प्राचिन काल में सिद्धों और गंदर्वों के आवास रूप कैलास परवत के शिखर पर कल्प ब्रिक्ष के फूलों से बने हुए अत्यन सुन्दर मंदीर में मुनियों के बिच व्याग्रचर्म पर बैठे हुए शुक आदि मुनियों द्वरा वंदन किये जाने वाले और परम तत्व का बोध देते हुए भगवान शंकर को बार बार नमस्कार करते देखकर अतिशय नम्रव मुखवाली पारवती ने आस्चर चकित होकर पूछा हे उमकार के अर्थ स्वरूप देवों के देव, स्रिष्ठों के स्रिष्ठ, हे जगत गुरु आपको प्रणाम है देव, दानव और मानव सब आपको सदा भक्ति पूर्वत प्रणाम करते हैं आप ब्रम्ह, विष्ण, इंद्र, आदिके नमस्कार के योग्या हैं ऐसे नमस्कार के शाश्वत रूप होने पर भी आप किसको नमस्कार करते हैं हे भगवान, हे सर्व धर्मों के ज्याता, हे शम्भो, जो सब व्रतों में श्रिष्ठ है ऐसा उत्तम, गुरु महात्म्य, कृपा करके मुझे कहें इस प्रकार परवती देवी द्वारा बार बार प्रार्थना किये जाने पर महादेव ने अंतर से खुब प्रशन होते हुए परवती से इस प्रकार कहा यह तत्त्व रहस्यों का भी रहस्य है, इसलिए कहना उचित नहीं, पहले किसी से भी नहीं कहा फिर भी तुमारी भक्ती देखकर वह रहस्य कहता है, यह देवी तुम मेरा ही स्वरूफ हो, इसलिए तुमको कहता हूँ तुमारा यह प्रशन लोक का कल्यान कारक है, ऐसा प्रशन पहले कभी किसी ने नहीं किया जिसको इश्वर में उत्तम भक्ती होती है, जैसी इश्वर में वैसी ही भक्ती, जिसको गुरू में होती है, ऐसे माहत्माओ को ही यह कही हुई बाते समझ में आएगी जो गुरु है वही शिव है जो शिव है वही गुरु है दोनों में जो अंतर मानता है वह गुरु पत्नी गमन करने वाले के समान पापी है यो गुरु सशिव ह प्रुक्तो यह शिव ह सगुरु स्मृता विकल्पम् यस्तु कुर्विता सनरो गुरु तल्पग है प्रिये वेद शास्त्र पुराण इतिहास आदि मंत्र यंत्र मोहन उच्चाटन आदि विद्या शैव शाक्त आगम और अन्यसर्व मतमतांतर ये सब बाते गुरु तत्तो को जाने बिना भ्रांत चित्त वाले जीवों को पथवरष्ट करने वाली है और जब तब वरतिर्थ यज्यदान ये सब व्यर्थ हो जाते हैं हे सुमुखी आत्मा में गुरु बुद्धी के सिवा अन्य कुछ भी सत्य नहीं है सत्य नहीं है इसलिए इस आत्मग्यान को प्राप करने के लिए बुद्धिमानों को प्रेत्न करना चाहिए जगत गुड अभिध्यात्मक माया रूप है और शरीर अज्ञान से उत्पन हुआ है इसका विश्ले शनात्मक ज्ञान जिसकी कृपा से होता है उस ज्ञान को गुरु कहते है जिस गुरुदेव के पाद सेवन से मनुस्य सव पापों से विशुधात्मा होकर ब्रह्म रूप हो जाता है वह तुम पर कृपा करने के लिए कहता हूं श्री गुरुदेव का चरणामृत पाप रूपी की चड़ का सम्यक शोशक है ज्ञान अतेज का सम्यक उद्धिपक है और संसार सागर का सम्यक टारट है अज्ञान की जड़ को उखाडने वाले अनेक जनमों के कर्मो को निवार करने वाले ज्यान और वैराग्य को सिध्ध करने वाले श्री गुरुदेव के चरणामृत का पान करना चाहिए अपने गुरुदेव के नाम का किर्तन अनंतस्वरु भगवान शिव का ही किर्तन है अपने गुरुदेव के नाम का चिंतन अनंतस्वरु भगवान शिव का ही चिंतन है, गुरुदेव का निवास्थान काशी क्षित्र है, श्री गुरुदेव का पादोदक गंगाजी है, गुरुदेव भगवान विश्वनात और निश्चही साक्षा तारक ब्रह्म है, काशी क्षित्रम निवास्थान जन्हवी वरनोत्वकम, गुरुर वि गुरुदेव की सिवा ही तिर्थ राज कहा गया है। गुरुदेव का शरीर अक्षय वट व्रिक्ष है। गुरुदेव के श्री चरण भगवान विश्नु के श्री चरण है। वहां लगाया हुआ मन तदाकार हो जाता है। ब्रह्म श्री गुरुदेव के मुखार विंद में स्थित है। वह ब्रह्म उनकी कृपा से प्राप्थ हो जाता है। इसलिए जिस प्रकार स्विच्छाचारी स्त्री अपने प्रेमी पूरुस का सदा चिंतन करती है। उसी प्रकार सदा गुरुदेव का ध्यान करना चाहिए अपने आश्रम, जाती, किर्ती, पातन, पोशन ये सब चुड़कर गुरुदेव का ही सम्यक आश्रय लेना चाहिए विद्या गुरुदेव के मुख में रहती है और वह गुरुदेव की भक्ती से ही प्राप्त होती है यह बात तीनों लोकों में देव, रिशी, पित्र और मानवत द्वारा स्पष्ट रूप से कही वई है गुशब्द का अर्थ है अन्धकार, अज्यान और रूशब्द का अर्थ है प्रकाश यानि ज्यान अज्यान को नश्ट करने वाला जो ब्रंभ रूप प्रकाश है वो गुरु है, इसमें पोई संशय नहीं है गुकार अन्धकार है और उसको दूर करने वाले रुकार है अज्यान रुपी अन्धकार को नश्ट करने के कारण ही गुरु कहलाते है गुकार से गुनातित कहा जाता है, रुकार से रुपातित कहा जाता है गुन और रूप से पर होने के कारण ही गुरु कहलाते हैं गुरु शब्द का प्रथम अक्षर गु माया आदिक गुनों का प्रकाशक है और दुसरा अक्षा रूप रुकार माया की भ्रांती से मुक्ति देने वाला परब्रह्म है गुरु सर्वश्वती रूप श्रिष्ठ रतनों से सुशोभित चरण कमल वाले हैं और विदान्त के अर्थ को प्रवत्ता है इसलिए श्री गुरुदेव की पुजा करनी चाहिए जिनके स्वर्ण मात्र से ज्ञान अपने आप प्रकट होने लगता हैं और वही सर्व संपदारूप है अत하 श्री गुरुदेव की पुजा करनी चाहिए संसार रुपी व्रुक्ष पर चड़े हुए लोग नरक रुपी सागर में गिरते हैं उन सब का उधार करने वाले श्री गुरुदेव को नमस्कार है जब विकट परिस्थिती उपस्थित होती है तब वेही एक मात्र परम बांधव है और सब धर्मों के आत्मस्वरूक है ऐसे श्री गुरुदेव को नमस्कार है संसार रुपी अरण्यमे प्रवेश करने के वाद दिमूड की स्थिती में चित्त ब्रहमित हो जाता है उस समय जिस्थ ने मार्ग दिखाया उन श्री गुरुदेव को नमस्कार है इस प्रिथ्वी पर त्रिविधी तापर रुपी अगनी से जलने के कारण अशांत्व प्राणियों के लिए गुरुदेवी एक मात्र उत्तम गंगाजी है ऐसे श्री गुरुदेव को नमस्कार है साथ समद्र परियंत के सर्वतिर्थों में सनान करने से जितना फल मिलता है वह फल श्री गुरुदेव के चरणामरित के एक बिंदु के फल का हजारवा हिस्सा है यदि शिवी जी नाराज हो जाए तो गुरुदेव बचाने वाले है किन्तु यदि गुरुदेव नाराज हो जाए तो बचाने वाला कोई नहीं अतह गुरुदेव को संप्राप्त करके सदा उनकी शरण में रहना चाहिए शिवे रुष्टे गुरु स्त्रात्ना गुरु रुष्टे नकस्चन तम थ्वा पुलगुरुम सम्यत गुरुमेव समाव। श्रय हे प्रिये गुरु ही त्रिनेत्र रहित शाक्षत शिव है दो हात वाले भगवान विश्णु है और एक मुख वाले ब्रह्माजी है देव किन्नर गंधरव पित्र पक्षत तुम गुरू और मुनी लोब भी गुरू सेवा की मिधी नहीं जानते हे प्रे तार्किक वैदिक ज्योति सी कर्मकांडी तथा लोखी कर्जन निर्मल गुरू तत्व फु नहीं जानते यदि गुरू तत्व से प्रांक्त मुक हो जाये तो याग्यक मुक्ति नहीं पा सकते योगी मुक्त नहीं हो सकते और तपस्वी मुक्त नहीं हो सकते गुरू सेवास विमुक गन्वर्व पित्र यक्ष चारण रिशी सिद्ध और देवता आदी विमुक्त नहीं होगे